हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज बारिश हो रही है, बारिश का मौसम हो गया है, तो मेरा कुछ आज स्पाइसी खाने का मन था, तो आज मैं बना रही हूँ बिल्कुल मार्केट जैसी टिक्की घर पर ही, और उसी की रेसिपी आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने सबसे पहले ले लिए हैं आलू उबले हुए, ये ले लिए मैंने थोड़ी सी सूजी, थोड़े से मैंने नमक पारे ले लिए हैं। मेरे पास पापड़ी नहीं थी तो मैंने नमक पारे ले लिए, इन्हें क्रश करके यूज कर लूँगी। थोड़े से ले लिए मैंने अनार के दाने। देखिए टिक्की और चाट में अनार के दानों का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। ये ले लिए मैंने हरा धनिया पुदीने की चटनी, और ये ले लिए मैंने दही, ये ले लिए मैंने थोड़ी सी आलू की भुजिया, और ये ले लिए मैंने इमली की मीठी चटनी। तो ये सब सामान यूज करूँगी आज मैं अपनी टिक्की में। तो देखिए मैंने सबसे पहले आलू को इस तरीके से हाथ से मैश कर लूँगी अच्छे से। मैश करने के बाद इसमें डाल दूँगी सूजी। देखिए मैंने दो आलू की टिक्की बना रही हूँ यहाँ पर, तो मैंने इसमें डाली है छोटी साढ़े तीन चम्मच सूजी। अब इसमें डाल दूँगी मैं नमक। आलू और सूजी के हिसाब से नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, और इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी हींग। बस यहाँ पर मैं सिर्फ दो ही चीज़ें यूज कर रही हूँ, नमक और हींग। बाकी के मसाले हम टिक्की में कोई भी यूज नहीं करेंगे। वो हमारी मीठी चटनी में, खट्टी चटनी में सब होता है। थोड़ा सा ऊपर से चाट मसाला ऐड कर लेंगे तो उसी से टेस्ट अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पर सिर्फ नमक और हींग यूज कर रही हूँ और अच्छे से इसका एक डो तैयार कर लूँगी। अब ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया। तो अब इससे हम टिक्की की शेप दे लेंगे, छोटी छोटी लोइयाँ तोड़कर। ये देखिए दो आलू से यहाँ मेरी पांच टिक्की तैयार हुई हैं। अभी मैं आपको दिखा दूँगी। ये देखिए ये हमारी टिक्की तैयार है। तो अब इन्हें हम तल लेंगे। देखिए मैं डीप फ्राई करके यहाँ टिक्की बना रही हूँ। अब ये मैंने चढ़ा लिया है एक फ्राई पैन में सरसों का तेल, इसे अच्छे से पका लिया है। अब इसमें अपनी एक एक करके टिक्कियाँ डाल दूँगी। देखिए जब आप इस तरीके से टिक्की बनाएंगे तो उसमें एक्स्ट्रा ऑयल भी नहीं होगा और टिक्की हमारी बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। जब हम मार्केट से टिक्की खाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा ऑयल होता है, लेकिन जब आप इस तरीके से घर में टिक्की बनाएंगे तो ना ही तो इसमें ऑयल ज़्यादा होगा और क्रिस्पी भी बनेंगी और खाने में टेस्टी भी लगेंगी। जब आप इस तरीके से टिक्की बनाएंगे तो आप मार्केट की टिक्की खाना भूल जाएंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अब इन्हें उलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे।
जब इनका कलर गोल्डन हो जाएगा तो हम इन्हें निकाल लेंगे एक पेपर पर, जिससे कि थोड़ी भी एक्स्ट्रा अगर चिकनाई है तो वो हमारी सोख लेगा। ये देखिए, ये गोल्डन हो गई है, कलर अच्छा आ गया इनका, बहुत ही क्रिस्पी हो गई है ये। तो अब इन्हें हम निकालेंगे एक पेपर पर। ये देखिए, जो भी इनमें एक्स्ट्रा चिकनाई होगी वो इस पेपर पर निकल जाएगी। और उसके बाद लगा लेंगे हम अपनी टिक्की। ये देखिए, टिक्की तैयार है। अब मैंने एक कंटेनर ले लिया है, इसमें अपनी टिक्की रखकर अब इसको मैं अच्छे से सर्व करने के लिए टिक्की को लगा लूँगी। देखिए कितनी क्रिस्पी टिक्की है हमारी। अब इस तरीके से इन्हें काट लेंगे, जिससे कि दही, सोट, चटनी इनके अंदर तक अच्छे से पहुँच जाए। इस तरीके से करने के बाद अब इस पर डाल देंगे हम सबसे पहले अपनी दही। इसके बाद डाल देंगे हम इस पर अपनी इमली की मीठी चटनी। ये सब सामान आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं, जैसा तीखा मीठा आपको खाना हो। ये डाल दी मैंने हरी चटनी। अब ये मैंने नम, जो नमक पारे लिए थे वो क्रश करके वो डाल दिए हैं। इसके बाद डाल दूँगी मैं अपनी आलू की भुजिया और सबसे लास्ट में डाल दूँगी अनार के दाने। ये जो थोड़ी सी मीठी चटनी बची थी वो डाल दी है, थोड़ी हरी चटनी जो बची है वो भी इस पर डाल दूँगी। और अब डाल दूँगी इस पर अनार के दाने। देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में, खाने में भी ये इतनी ही टेस्टी है। अब ऊपर से डाल दिया चाट मसाला और थोड़ा सा डाल दूँगी भुना हुआ जीरा। तो अब हमारी ये टिक्की तैयार है खाने के लिए। गर्मा गर्म सर्व कीजिए, आप भी ट्राई कीजिए। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.